नमस्ते एश्रोरे मेरी जंक्शन में आपका स्वागत है दिस इस डॉक्टर आमी धर्शद मैता यह जो वीडियो है मैं हिंदी और इंग्लिश दोनों मैं बताऊंगा तो आज का जो वीशह है देटी स्टेबिल्टी लाइफ में स्टेबिल्टी क्यों नहीं आ पाती है आपने कभी सोचा है कि पानी और स्टेबिल्टी जो है वाटर और स्टेबिल्टी यह दोनों में कनेक्शन होता है जैसे पानी और प्रोस्परिटी में भी कनेक्शन है वैसे ही पानी और स्टेबिल्टी में भी कनेक्शन है अगर लाइफ में आप कम पानी पी रहे है वाटर इंटे इक्वल कॉंटिटी में मलब रेगुलर प्रॉपर कॉंटिटी में अगर पी रहे है देन यौल लाइफ विल बी स्टेबल एन इफ यह द्रिंकिंग वाटर इन दम मच ज्यादा अगर पी रहे है पानी तो तो भी स्टेबिलिटी में प्रॉबलम आएगा मलब यू विल जंप वन जॉब टू अनदर जॉब वन अदर वन अब स्टेबल नहीं रहे पाएंगे और स्टेबिलिटी का असली मतलब में आपको समझा देता हूं कि स्टेबल लेना वन अब ऐसा नहीं है कि कंपनी के अंदर अगर आप 10 साल काम कर रहे हैं तो यू आप स्टेबल यू आप प्रमोशन और ग्रोथ नहीं मिल रही है तो वी कैनाट से देट यू हैव दर स्टेबिलिटी स्टेबिलिटी का मतलब होता है उन्नती ग्रोथ यह सब भी होता है तो स्टेबल रहना मतलए एक ही जौब में 10 साल काम करना वो सेम पेमेंट के उपर देट इस नॉट काल यह यू हैव टू दूइंग दो प्रॉपर कॉंटिटी और तो कितना पानी पीना है तो आपका वेट जो होता है वेट को डिवाइड कीजिए 17.5 से 17.5 से आप उसको डिवाइड कीजिए वेट को आपको कितना लीटर पानी पीना है दिन में वो एक्चलि आपको मालूम तो इस हिसाब से इस विल वर्क इन बोद दो वेस इन लूजिंग यो वेट अलसो क्योंकि पानी अगर ज्यादा पिएंगे तो खाना भी कम खाएंगे आप खाना अगर कम खाएंगे तो अबेसिटी जो है वो आटोमेटिकली इट विल कम इंटो दे चेक बहलो वो प्रॉपर हो जाएगा तो हिंदी में कहा हाँ है एक एरो से दो शिकर तो दिस इस डैट वे उनली एक रेमेडी से दो इलाज तो प्रॉपर कॉंटिटी में पानी पीजी है तो आपके लाइफ में और स्पालिटी आजाएगी suppose you are having 100 kg weight then directly divide it by 17.5 17.5 you will get how much liters of water you should intake daily if you are consuming the proper quantity of water then your life will be stable if you are not consuming the proper quantity of water as per this calculation then stability will not be there into your life and if you are drinking more quantity of water than the calculated one then also there will not be the stability you will be jumping from one job to the another job so drink proper quantity of water to have the stability in your life so this is the simplest remedy and by doing this remedy there are two benefits your weight will also lose if we are eating more then then also your weight is going to increase if your weight is already at a very higher level 100 kg is much more weight and many people nowadays have the weight 90 kgs 100 kgs so that is too much of it if you are eating too much then also your weight will go on increasing so actually you have to consume more water at the time of eating the suppose you are eating at eight o'clock then at 7 30 actually consume the two glasses of water and then actually have the food so you will see that your food intake will also be lessened and your obesity that is that in the body your obesity will go on reducing so this simple remedy this one remedy actually will work for both so have a prosperous and a very stable life thank you very much pranam